गुरफु शहर के जानेमाने वरिष्चिकिसक एवं समाज से भी डॉक्टर राधा कांट मिष्ण के आगासमे कनिदन पर शहर में शूक की लहर व्याप्त हो गए लंबी बिमारी से जूज रहे वरिश चिकिसक डक्टर रादा कांत मिश्र का बुद्वार को एक यसी वर्ष की अवस्ता में मिरती होगे वरिष चिकिसक एवम समाज सेवी डक्टर रादा कांत मिश्र के फुत चिकिसक राजेश्वर कांत मिश्र ने बताया कि डक्टर रादा कांत मिश्र लंबे समय से बिमार चल रहे थे जिनकी मिर्त्यू एक क्यासी वर्ष की अवस्ता में बुद्वार प्राता काल हुई चिकिसा के वह समाज सेवी डक्टर राधा कांत मिश्र चिकिसा सिवा के साथ साथ समाज सिवा में भी पहचा कर से योग करते रहे उनकी मृत्यू से चिकिसा जगत में एक बड़ी च्छती हुई है वरिश्ची किस्सा के ममसमाज से भी डक्टर राधा कांत मिश्र के निधन पर शहर के गर्मान लोगों ने पहुँच कर अपनी शिर्धान जली अर्पित किया इस मौके पर गुरवपुनी से बात करते हैं वरिष्ची किस्सा के मंसमाज से विड़क्टर राधा कांत मिश्र के पुत राजेश्वर कांत मिश्र ने कहा डाक्टर राम कृष्चिंद्र में से नाम था इनका 1932 मेन का जनम हुआ था 87 वर्ज के करीब थे ये और 1958 में लखनौ किंग्जाउज मेटल कालिज से अंबिवियस करके आये थे और तब से लगातार 61 वर्ज से ये गुरखपूर में प्रैक्टिस कर रहे थे गरीबों के समझे बहुत बढ़े सेवक थे आजीवन इन्होंने गरीबों के लिए अपने ही समझे चिकिस्ता सेवा को समर्पित किया और प्रैड़ा थे हम सभी चिकिस्तकों के लिए कि हमेशा गरीबों की बेसारा लोगों की जरूर मदद करने चाहिए और बहुत इमानदारी और बहुत अच्छाई से उन्होंने पूरा जीवन बिताया इसके साथ उन्होंने सयुक्त परिवार की भी परंपरा को भी जीवित रखा और इसके बहुत बड़े परचारक और परसारक थे कि इंसान अगर परिवार के अस्तर पे एक नहीं हो सकता है तो देश के अस्तर पे एकता की बात वो नहीं कर सकता है तो सबसे पहले परिवार के अस्तर पे एक हो तभी आप पूरे देश के एकता की बात कर सकते हैं इस सिद्धान्त के भी बहुत बड़े प्रसारक थे ये हम सभी लोगों की इनको स्रद्धान्जली पूरे गुरकपूर की जनता सभी लोग इनके इसाकस्मिक निधन से बहुत दुखी है हम उन सारी जनता के प्यार के लिए उस जनता ने जो भी इनको आज तक सम्मान दिया उस सब के लिए हम सब लोग बहुत अनुगरहित हैं आभारी हैं और पूरी जनता को हमारा नमस्कार धन्यवाद